यस डियर स्टूडेंट्स, अब हम फिर से शुरू करते हैं। तो ध्रुवस्वामिनी को ये लगता है कि मैं यहाँ भी छली जाऊँगी, का अर्थ है यहाँ भी मेरे साथ धोखा हो रहा है कि अब जब मुझे अपने साम्राज्य से निकाल दिया गया है, मेरे पति ने मेरा त्याग कर दिया है, पहले जिसके साथ मेरी सगाई हुई थी, जहाँ मेरा विवाह होना था, जिससे मैं प्रेम करती थी, उसके अलावा किसी धूर्त के साथ मेरी शादी करा दी गई, तो उसको लगता है कि हर जगह में से मेरे साथ छल ही हो रहा है। तो जब दोनों इस तरह से बातचीत करें, अर्थात चंद्रगुप्त बनी हुई ध्रुवस्वामिनी और ध्रुवस्वामिनी दोनों ही एक दूसरे को अपने बचाने के लिए अपने आप को ध्रुवस्वामिनी सिद्ध करने का प्रयास कर रहे हैं, तब जो है शकराज क्या करता है कि अगर मैं तुम दोनों को ही रानी बना लूं, इसमें क्या फर्क पड़ता है, मेरे लिए दो रानियां हो जाएगी। तो दोनों हैरान हो जाते हैं। चंद्र का ध्रुवस्वामिनी है वो भी ऐ करती है, चंद्रगुप्त कहते हैं ऐसा कैसे हो सकता है, शकराज कहते क्यों, इसमें क्या बुरी बात है कि यदि तुम दोनों मेरी रानी बन जाओ। चंद्रगुप्त जी नहीं, यह नहीं हो सकता, ध्रुवस्वामिनी कौन है पहले इसका निर्णय होना चाहिए, क्योंकि वो उसको थोड़ा सा आप कह सकते हैं शारीरिक मानसिक रूप से थकाना चाह रहे हैं। उनका जो मुख्य मकसद है उसका वध करना है, शत्रु को परास्त करना है। तो वो चंद्रगुप्त जो है चाल चलता है कि नहीं जी, जो रानी है रानी तो वही बनेगी, है तो दासी है, और पहले इस बात का निर्णय होना चाहिए कि सही मायने में ध्रुवस्वामिनी कौन है। ध्रुवस्वामिनी कहती क्रोध से, चंद्रे मेरे भाग्य के आकाश में धूमकेतु सी अपनी गति बंद करो। ध्रुवस्वामिनी को गुस्सा आ जाता है, वो गुस्से से कहती है चंद्रे तुम भाग्य के आकाश में धूमकेतु की तरह अपनी गति को बंद करो। शकराज जो है धूमकेतु की ओर देखकर भयभीत हो जाते हैं, क्योंकि वो पहले से ही धूमकेतु से डरा हुआ है। आप ये देखेंगे कि नाटक में लेखक का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है कि यदि हम कोई गलत काम कर रहे हैं तो हमारी अंतरात्मा हमें बार बार चेतावनी देती है, हम छोटी छोटी चीजों से डरते हैं। जब आप अच्छा काम करें मन में कोई भय नहीं होता, जैसे ही हम कोई गलती करने जा रहे होते हैं तो हमारा मन भयभीत होता है, और भयभीत मन जो है जब किसी चीज की ओर देखता है, किसी चीज को समझता है, तो उसे क्या महसूस होता है कि कुछ ना कुछ गलती हो रही है, मैं डर रहा हूँ, मेरे साथ कुछ अनहोनी न हो जाए, अमंगल न हो जाए। आप देखिए कि कई बार हमें लगता है कि ये जो अशुभ हो गया है, अच्छे शगुन नहीं हो रहे, खराब शगुन हो रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं होता। वो सिर्फ हमारे मन का भय होता है। जब हम कोई गलती कर रहे हो तो हमें उस भय को हम अब अपशकुन के बारे में जानने लगते हैं। तो देखिए उसको देख के भयभीत हो जाता है क्योंकि वो पहले से डरा हुआ है, वो भयानक है, बड़ा डर जाता है। व्यग्र भाव से टहलने लगता है, व्यग्र का अर्थ है विचलित सा, बेचैन भाव से टहलने लगता है। चंद्रगुप्त शकराज की पीठ पर हाथ रखकर सुनिए ध्रुवस्वामिनी चंद्रे, तो क्या कहते हैं ध्रुवस्वामी कहते हैं चंद्रे ऐसा मत करो। चंद्रगुप्त क्या कहना चाहता है, इस धमकी से कोई लाभ नहीं, तुम मुझे डराने की कोशिश मत करो। ध्रुवस्वामी तो फिर मेरा और तुम्हारा जीवन मरण साथ ही होगा। चंद्रगुप्त तो डरता कौन है, दोनों ही शीघ्र अपनी कटार निकाल लेते हैं, अपनी तलवार निकाल लेते हैं। देखिए दोनों प्लानिंग से आए थे, लेकिन ध्रुवस्वामी का मन से यह इच्छा थी कि चंद्रगुप्त की गुप्त साम्राज्य को ज़रूरत है, वो सुरक्षित रहे और उधर से चंद्रगुप्त यह चाहते हैं कि ये गुप्त साम्राज्य की महारानी है तो इनका मान सम्मान और सब कुछ सुरक्षित रहे। एक दूसरे को सुरक्षित रखने के लिए एक दूसरे का प्रयास करते हैं। जब ध्रुव स्वामी से डराती है तो कहते हैं कि चंद्रगुप्त कहते हैं, इस धमकी से कोई लाभ नहीं है ध्रुव स्वामी। तो फिर मेरा और तुम्हारा जीवन मरण साथ ही होगा। डरता कौन है? दोनों जल्दी से अपनी कटार निकाल लेते हैं। शकराज घबरा जाता है। यह क्या, तुम लोग क्या कर रहे हो? ठहरो, आचार्य ने ठीक कहा है, आज शुभ मुहूर्त नहीं, मैं कल विश्वसनीय व्यक्ति को बुलाकर इसका निश्चय कर लूँगा, आज तुम लोग विश्राम करो। अब शकराज डर जाता है, <clears throat> क्योंकि वो पहले से डरा हुआ है। उसके बाद दो दो ध्रुव सामने देखकर डर जाता है, फिर उसके बाद वो धूमकेतु की बात करते हैं तो वह डर जाता है, फिर वो कुछ कहते भी शगुन जो है वो अच्छे नहीं हो, फिर डर जाता है। अब जब उन्होंने तलवार निकाली तो वो पूरी तरह से डर जाता है, कहते भी शायद आचार्य ने ठीक ही कहा, आज मुहूर्त शुभ नहीं है, कल मैं किसी विश्वसनीय व्यक्ति को बुलाकर इसका निश्चय कर लूँगा कि सही मायने में ध्रुव स्वामी कौन है, उसके साथ जो मैंने मिलन करना है उसके लिए शुभ मुहूर्त कब आएगा, आज तुम लोग विश्राम कर लो। ध्रुव स्वामी नहीं, इसका निश्चय तो आज ही होना चाहिए। शकराज बीच में खड़ा होकर मैं कहता हूं ना, तो चंद्रगुप्त कहता है बाहर कहने वाले, उसे हँसी आ जाती है, जब तू क्या कहेगा, अब तो कुछ कहने के लिए बचा ही नहीं है। अब ये देखिए, ये सारा एक्शन रिएक्शन है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब ब्रैकेट्स के अंदर इस तरह से जब कोई बात लिखी होती है, इसका अर्थ है कि ये डायलॉग्स बोले नहीं जा रहे, ये हाव भाव से दिखाए जा रहे हैं रंगमंच के ऊपर, क्योंकि नाटक में जो रंगमंची होती है उसका सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण स्थान होता है। ध्रुव स्वामी मानो चंद्रगुप्त के आक्रमण से भयभीत होकर पीछे हटती है और तुर्य नाद करती है। शकराज आश्चर्य से उसे सुनता हुआ सहसा घूमकर चंद्रगुप्त का हाथ पकड़ लेता है। ध्रुव स्वामी झटके से चंद्रगुप्त का उत्तरीय खींच लेती है। उत्तरीय का अर्थ होता है जो दुपट्टा आपने कभी राजा महाराजा को देखा हो, वो पहन के रखता है और चंद्रगुप्त हाथ छुड़ाकर शकराज को घेर लेता है। देखिए कितनी प्लानिंग से उसने शकराज को घेरा। ध्रुव स्वामी मानो चंद्रगुप्त के आक्रमण से भयभीत होकर पीछे हटती है। तुरीय नाद का अर्थ है कि थोड़ी जोर से, मतलब दूसरे को ज्यादा न सुने, इसने की आवाज करती है। शकराज आश्चर्य से उसे सुनता हुआ सहसा घूमकर चंद्रगुप्त का हाथ पकड़ लेता है। ध्रुव स्वामी झटके से चंद्रगुप्त का उत्तरीय खींच लेती है और चंद्रगुप्त हाथ छुड़ाकर शकराज को घेर लेता है। शकराज चकित होकर हैरानी से, ए तुम कौन? प्रवंचक का अर्थ होता है धोखेबाज। तुम धोखेबाज, तुम मुझसे धोखा कर रहे हो। चंद्रगुप्त, मैं हूँ चंद्रगुप्त, तुम्हारा काल, मैं अकेला आया हूँ तुम्हारी वीरता की परीक्षा लेने, सावधान। चंद्रगुप्त क्या कहता है कि मैं तुम्हारा काल हूँ, मैं तुम्हारी मौत बनकर आया हूँ, मैं अकेला आया हूँ, तुम कितने वीरवार वीर हो, मैं तुम्हारी परीक्षा लेता हूँ। सावधान करता है कि तुम युद्ध करो। शकराज भी कटार निकालकर युद्ध के लिए अग्रसर होता है। युद्ध और शकराज की मृत्यु। चंद्रगुप्त जो है बहुत शक्तिशाली है, वीर है। गुप्त साम्राज्य के पास बल की कोई कमी नहीं है। वहां पर आपसी षड्यंत्र और चंद्रगुप्त के भाई रामगुप्त की जो चालें थी उस वजह से जो है शकराज उन्हें घेर पाया था। तो कहते हैं कि चंद्रगुप्त ने अपनी चाल से उसको हरा दिया, यानी कि उसकी मृत्यु हो गई। दोनों में युद्ध, बाहर दुर्ग में कोलाहल, शकराज के शिविर में शोर मच जाता है। ध्रुव स्वामिनी की जय का हल्ला मचाते हुए रक्ता रक्त क्लेवर सामंत कुमारों का प्रवेश।
जैसे ही शकराज की मृत्यु होती है, क्योंकि चंद्रगुप्त ध्रुव स्वामिनी के वेश में है तो फिर वो क्या कहते हैं, जयकारा जो होता है ध्रुव स्वामिनी का होता है कि अर्थात ध्रुव स्वामिनी भी एक क्षत्रिय नारी है, वह उसका वध कर सकती है तो इस तरह से उसकी जयकार बोली जाती है और रक्ता रक्त अर्थात पूरी तरह से रक्त में लिपटे हुए क्लेवर के साथ सामंत कुमारों का प्रवेश, क्योंकि जो सामंत कुमार है वो भी सामंत कुमार अपनी अपनी पत्नियों का वेश धारण करके शिविर में आए थे, उन्होंने बाहर का मोर्चा संभाला था और शकराज को संभालने के लिए चंद्रगुप्त और ध्रुव स्वामिनी अंदर आए थे। ध्रुव स्वामिनी और चंद्रगुप्त को घेर कर समवेत स्वर में अर्थात एक साथ मिलकर के ध्रुव स्वामिनी की जय हो, सब लोग उनकी जय जयकार करने लगते हैं। पटापेक्ष का अर्थ है पर्दा गिरता है। अब देखिए यहाँ पर ध्रुव स्वामिनी नाटक का द्वितीय अंक भी समाप्त होता है कि दोनों में युद्ध हुआ है, शकराज की मृत्यु हो गई है और सब लोग ध्रुव स्वामी की जयकार कर रहे हैं। जो द्वितीय अंक में से एक आपका लघु प्रश्न, छोटा प्रश्न पूछा जाता है वस्तुनिष्ठ कि शकराज का वध किसने किया, तो ज्यादातर बच्चे ध्रुव स्वामी लिख देते हैं, कोई चंद्रगुप्त लिख, लिख देता है, जबकि आपको इसका सही जो आंसर है वो लिखना है ध्रुव स्वामी के वेश में चंद्रगुप्त ने शकराज का वध किया। क्योंकि शकराज का वध किया तो चंद्रगुप्त ने है, लेकिन उन्होंने उस समय वेश जो धारण किया वो ध्रुव स्वामी का किया है, ध्रुव स्वामी ने भी नहीं किया। तो इसलिए यह सही आंसर यह बनेगा आपका कि ध्रुव स्वामी के वेश में चंद्रगुप्त ने शकराज का वध किया। इसमें से आपका जो यह द्वितीय अंक है यह समाप्त होता है। आपने यह देखा कि किस तरह से चंद्रगुप्त जो है अपनी होशियारी समझदारी से अकेले ही शकराज को मृत्युदंड दे करके, मौत दे करके अपनी पराजय को विजय में बदल लेते हैं।